हेलो बच्चों, कैसा लग रहा है आपको पढ़ते हुए? बढ़िया समझ में आ रहा है अच्छे से? ठीक है, चलो तो आज का टॉपिक करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एडजेसेंट एंगल, क्योंकि इसके बाद वाला टॉपिक लीनियर पेयर बिल्कुल इस पर रिलेटेड है। अगर ये समझ में नहीं आया तो अगला भी नहीं आएगा। अब आपको सर आप बुक कैसे लेके खड़े हुए हो स्टार्टिंग में, तो थोड़ा सा कुछ समझाना है बुक से, समझ लो। देखो आपकी बुक में भी ये डायग्राम दिया हुआ है, मैं वो उसी डायग्राम समझा देता हूँ और उसके बाद में तो अपना तरीका तो है ही। अब मुझे बताओ आपको यहाँ पे कितने एंगल दिखे रहे हैं? तो एक एंगल तो आपको दिख रहा होगा ये वाला बनते हुए यहाँ से यहाँ तक का, और दूसरा एंगल दिख रहा है ये वाला इधर से इधर का। तो टोटल कितने एंगल दिख रहे हैं आपको? टू एंगल दिख रहे हैं, और दोनों एंगल क्या है आपस में आसपास है। दो एंगल क्या है यहाँ पे आसपास एंगल बन रहे हैं, आप ऐसे समझ सकते हो। टोटल एंगल कितने हैं आपके पास में? टू एंगल है, और दोनों एंगल क्या है ये आसपास है। तो पास पास एंगल वालों को लेके कुछ प्रॉपर्टी बनती है जिसको बोलते हैं एडजेसेंट एंगल। इस बुक का इतना ही काम था, बाकी तो मैं बताऊंगा ही, ठीक है। तो टू, देखो हम रिलेटिव एंगल के बारे में बात कर रहे हैं कि टू एंगल्स के बारे में बात चल रही है, उनमें एक नया चल रहा है, हमने कॉम्प्लीमेंट्री देख लिया, सप्लीमेंट्री देख लिया, आपको I hope बिल्कुल समझ में आ गया होगा। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, अगर आपको मैथ्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेरी हो, सर कैसे पढ़ना है, सर हमारी बुक डिफरेंट है, क्योंकि मैंने देखा है कुछ जगह पे क्या होता है कि NCERT यूज़ नहीं हो रही, दूसरी बुक यूज़ होती है। तो अगर मन में आपको ऐसा कोई भी डाउट हो ना, तो आप मुझे इस नंबर पर बात कर सकते हो, मेरे से व्हाट्सअप करना, कॉल तो लगेगा नहीं इस पर, one two four two two three eight zero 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 one two four two two three, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप कर देना। कोई भी क्वेरी हो आपकी, आप व्हाट्सअप कर देना, रिप्लाई आ जाएगा आपके पास में, ठीक है। किसी चीज़ से रिलेटेड, मैथ्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, सर कैसे करना है, क्या करना है, तो वो सारी क्लियर कर दूंगा, ठीक है ना। दूसरी बात मैं क्लियर कर देता हूँ, इस कोर्स की कोई फीस नहीं है। एक दो पेरेंट्स का मैसेज आया था मेरे पास, सर कोई फीस लगेगी? कोई फीस नहीं है इसकी, आप आराम से मस्ती से पढ़ो। 7th class में हो ना, टेंथ तक आपकी कोई फीस नहीं लगने वाली है, बस बिंदास होकर पढ़ते जाओ। और इस पर मुझे मैसेज कर दिया, अगर अच्छा लगे तो यार मैसेज कर दिया करो, सर आपने अच्छा पढ़ा है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो कमेंट तो मैंने ऑफ किया हुआ है, तो आपको कोई भी कमेंट करने का मन करे तो इस नंबर पर कर सकते हो आप, क्लियर। चलो एडजेसेंट एंगल की बात करें तो टू एंगल्स की बात चल रही है कि टू एंगल तो होंगे वहां पे, ठीक है। अब वो एडजेसेंट हैं या नहीं है, क्या है उसका सारा लॉजिक अब आपके सामने होने वाला है। तो क्या है समझना कि two angles are called adjacent if, two angles are called adjacent if, चलो सिंपल वे में लिख देता हूं आपके लिए, if they satisfy satisfy all of following conditions, all of following conditions. यानी कहने का मतलब है अभी आपके सामने मैं कुछ कंडीशन लिखने वाला हूं, अगर ये उन सब कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे ना then only they are adjacent. अगर उनमें से एक भी फॉल्स हो गई तो एडजेसेंट नहीं होगा। जैसे आप लोगों ने देखा होगा क्रिकेट की बात कर लें तो बेस्ट ऑलराउंडर कब बनता है कोई भी, when he or she satisfy all condition. क्या बहुत अच्छा बैट्समैन होना चाहिए, अच्छी बॉलिंग भी होनी चाहिए, अच्छी फील्डिंग भी होनी चाहिए। अगर इनमें से एक भी खराब हो तो रैंकिंग खराब हो जाएगी ना उसकी। तो वही वाली चीज़ है यहाँ पे कि आपको पता है कि एडजेसेंट कब होंगे, then when they satisfy all of following condition. क्या कंडीशन है वो समझ लो अब। ओनली थ्री कंडीशन है। First, they have common arm. चलो they have common vertex लिख लो पहले, they have common vertex. सबका मीनिंग बताऊंगा, आप सिर्फ लिखो अभी तो, ठीक है, ज्यादा नहीं है, वैसे मैं बहुत कम लिखता हूं। Second, they have common arm, कि उनके कॉमन आर्म हो। थर्ड और last, non common arm, non common arms are in opposite direction of common arm. यानी नॉन कॉमन जो आर्म होंगी वो अपोजिट डायरेक्शन में होंगी of common arm, common arm से अपोजिट डायरेक्शन में होंगी, ठीक है। ये अपोजिट डायरेक्शन किसके, कॉमन आर्म के अलग अलग direction, different direction of common arm, समझ सकते हो इस चीज को, ठीक है। ये आपका निकल के आ गया, एक सेकंड <coughs> हाँ जी, <coughs> चाहो तो इसको लाइन को ऐसे भी लिख सकते हो जैसे आपकी बुक में लैंग्वेज है वैसा लिखवाता हूँ, समझा मैं दूंगा अपने तरीके से कि non common arms are on either side of common arm, या आइदर साइड का मतलब भी क्या है, वो ये अलग अलग डायरेक्शन में, ठीक है, समझ में आ गया। They have common arm, common common vertex, common arm और नॉन कॉमन अलग अलग साइड में होंगे। अगर ऐसा है तो एडजेसेंट है, अदरवाइज नहीं है। अब ये तो हो गया थियोरेटिकल पोर्शन, अब आ जाओ प्रैक्टिकली समझने के लिए। कंडीशन भी बहुत इजीली याद हो जाएगी, हर क्वेश्चन में अप्लाई करना है तो आपको अभी फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट में कंडीशन याद भी होने वाली है, ठीक है। चलो कैसे स्टार्ट करें, बुक के जो डायग्राम है उन्हीं का यूज कर लेता हूँ एक बार मैं, जिससे आपका सारा का सारा ट्राई these वाला भी हो जाएगा पोर्शन कवर और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी बुक के क्वेश्चन करोगे उसके बाद भी, ठीक है ना। हाँ जी, तो ट्राई these से उठा रहा हूँ मैं, पेज नंबर नाइन्टी सेवन, हाँ जी, फर्स्ट है this is angle one and this is angle two. आपको चेक करके बताना है कि angle one and angle two are adjacent और नॉट. आपको बताना दोनों एडजेसेंट है या नहीं है। ओके, अब सुनो, मैं नेम दे रहा हूं इनको A B C D. Name देने का फायदा क्या है आपको अभी समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसका फायदा ये होगा कि फिर आपको डायग्राम को देखने की रिक्वायरमेंट भी नहीं पड़ेगी ज़्यादा। अच्छा जी, कौन कौन से एंगल की बात की है? एंगल वन, क्या मैं एंगल वन को एंगल डी बी सी बोल सकता हूं? डी बी सी बोल सकते हैं इसको, मैंने बताया था आपको। तो एंगल वन को मैं बोल रहा हूं एंगल डी बी सी या फिर सी बी डी, समझना पूरा डिटेल में। और एंगल टू की मैंने बात की, टू ये है, इन दोनों के बीच बन रहा है, that means C B A और ए बी सी एक ही बात है। एंगल लिख सकते हो आप इस चीज को ए बी सी, ठीक है, ए बी सी और ये डी बी सी, समझ गए इस चीज को। अब आ जाओ अपनी बाकी ऑल थ्री कंडीशन चेक करने में। कैसे? फर्स्ट कंडीशन क्या है आपकी? कंडीशन बार बार चेक करनी है, कॉमन वर्टेक्स है या नहीं है। आप खुद बताना कि डी बी सी जब आपने बनाया तब आप बी पे आए थे, और when you are making A B C तब भी आप बी पे आए थे, तो बी दोनों में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बी दोनों में आ रहा है या नहीं आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है, ठीक है। तो बी is common vertex. ऐसी वर्टेक्स, ये वर्टेक्स होती है कि नहीं होती है? बताया था आपको, जहां पे ये टू आर्म्स होती हैं, इसको आर्म बोलते हैं, बता चुका आपको मैं ऑलरेडी। ये वर्टेक्स है, तो इन दोनों एंगल में कॉमन वर्टेक्स है बी, तो कॉमन वर्टेक्स है आपकी बी। चलो फर्स्ट कंडीशन तो हो चुकी है अपनी सेटिस्फाई। सेकंड, कॉमन आर्म, क्या ऐसी कोई साइड है इनकी जो कॉमन है? बिल्कुल है भाई। देखो ए बी सी, इसमें बी सी आया था, और डी बी सी इसमें भी बी सी आया था, आया तो ये कॉमन हुआ कि नहीं हुआ दोनों का? बिल्कुल कॉमन हो गया। तो कॉमन आर्म है आपका बी सी। अब जब ये कॉमन है तो इस एंगल की बात कर रहा हूं, ए बी सी और डी बी सी में कॉमन तो ये हो गया, नॉन कॉमन कौन कौन सी हो गई? This is non common and this is non common, right? क्योंकि कॉमन तो ये हो, जो कॉमन होता है जो दोनों में हो, ठीक है। तो क्या ये ए बी इस डायरेक्शन में है और बी डी इस डायरेक्शन में है? मैं दोबारा डायग्राम बना देता हूं एक बार, बहुत ज़्यादा घिचपिच हो गया ये, ठीक है। ये दो तो समझ में आ गए कॉमन वर्टेक्स कैसे और कॉमन आर्म कैसे है, और बहुत क्वेश्चन करने वाले बिल्कुल क्लियर हो भी जाएगा, ठीक है। तो डायग्राम कुछ आपका ऐसे था, समझ लेते हैं इसको, ए बी सी और डी। हाँ जी, ये है आपकी कॉमन आर्म <clears throat> दोनों में है। ये हो गया नॉन कॉमन ए बी, तो ए बी इस डायरेक्शन में है और दूसरी नॉन कॉमन है बी डी, वो इस डायरेक्शन में है। और अपनी थर्ड थर्ड कंडीशन क्या थी कि non common arms are on either side of common, दोनों अलग अलग साइड में होंगी। तो बताओ कॉमन के दोनों अलग अलग साइड में है या नहीं है, एक इसके राइट में एक इसके लेफ्ट में है, है अलग साइड में। तो आप लिख सकते हो कि नॉन कॉमन आर्म्स कौन कौन सी, A B and B D, A B and B D are in either side और opposite side of B C, दोनों अलग अलग साइड में है, तो इसका मतलब दोनों एंगल क्या है, adjacent. All three condition satisfy, that means angle one and two are adjacent. अभी स्टार्टिंग के क्वेश्चन में थोड़ा टाइम लगेगा आपको करने में, इसलिए पूरा डिटेल में लिखवा रहा हूँ, बाद में आप शॉर्टकट में बता सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं। और एग्जाम में अगर पूछे आपसे कोई तो आप पूरा पूरा लिख के दिखाओगे इस वे में, ठीक है। तो एक बार इसको नोट कर लो, फिर नेक्स्ट डायग्राम बना के उसको समझाता हूँ। हाँ जी, इसका जो सेकंड पार्ट है ट्राई these का ही, वो आपका है one two, this is one and this angle is two. इन दोनों को चेक करना है कि वन and two are adjacent और नॉट. तो ये लिखा रहने देता हूँ फॉर्मेट। हाँ जी, मैंने नेम दिया ए, चलो दूसरा नेम रख लेते हैं P Q R N S, ठीक है। कौन कौन से एंगल की बात चल रही है, angle one means angle P Q R, angle P Q R, and second is two, that is S Q R, S Q R, ठीक है। These both angles, ये Q point आ रहा है नहीं आ रहा दोनों में, P Q R Q point is there, S Q R Q point is there, they have a common vertex और नॉट. देख लो Q दोनों में आ रहा है, कॉमन वर्टेक्स है ये वाली चीज, इसका मतलब common vertex yes that is Q, समझ गए। Second thing, P Q R इसमें भी ये क्यू आर आ रहा है एंड एस क्यू आर इसमें भी क्यू आर आ रहा है। This is arm, ये आर्म होती है, एंगल ऐसे होता है तो ये उसकी आर्म्स होती है। मान लीजिए दो आपके ये एंगल बना हुआ है, ठीक है, तो जहां पे ज्वाइन है तो होता है इसका वर्टेक्स, और ये क्या होती है इसकी आर्म्स, ठीक है। तो P Q R, this Q R is there, S Q R is this Q R is there, means a common arm is there and that is Q R.
अब जब क्यू आर कॉमन है तो एंगल वन की दूसरी आर्म कौन सी बच गई, पी क्यू। देखो पी क्यू आर यही तो था, इसमें से क्यू आर तो यहाँ हो गया, तो this is arm इस साइड में है इसके। Another arm is Q S, S Q R में क्यू आर तो चला गया, बचा कौन सा, क्यू एस, वो इस साइड में है। अब आप मुझे बता दीजिए कि कॉमन आर्म जो है ये वाला, इसके एक साइड में तो ये है और दूसरी साइड में ये है कि नहीं, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर है ना, इसका मतलब दोनों एंगल क्या है, ये एडजेसेंट। ठीक है, तो नॉन कॉमन आर्म्स कौन कौन सी non common arm, P Q and S Q are in either side of Q R, are on either side of Q R, that means angle one and two are adjacent. ये पड़ोसी हैं, ठीक है, लेकिन पड़ोसी भी ऐसा नहीं, पड़ोसी का मतलब ये होता है जो आपका कभी हेल्प करे, मिलजुल के रहो, ठीक है, आना जाना हो, तो ये होता है ना पड़ोसी, उसको ही बोलते हैं अच्छे से। वही चीज़ है कि है तो पड़ोसी एडजेसेंट, बट एक्चुअल में है नहीं है, तो ये कंडीशन होंगी कि कॉमन वर्टेक्स, ठीक है, एक ही पॉइंट से बने हो दोनों, कॉमन आर्म होना चाहिए और non common arm on either direction of common arm. ठीक है, इसको नोट करो। फिर नेक्स्ट डायग्राम है थर्ड। हाँ जी, ये आपका हो गया वन और two, this is angle one and this is two. ठीक है, नेम रख देते हैं, मान लीजिए A B C, this point is D, ठीक है, and this point is E. हाँ जी, अब आप मुझे बताओ, you are talking about angle one, angle one means C D E, this is angle one, यही एंगल वन है, सी डी ई या ई डी सी या एंगल डी कुछ भी बोल सकते हो। तो you are talking about angle C D E and angle A B C या C B A, angle two के बारे में बात चल रही है। अब जरा मुझे बताना, इसकी वर्टेक्स कौन सी है, डी। एंगल वन की वर्टेक्स कौन सी है, डी, और इसकी वर्टेक्स कौन सी है, बी। क्या कॉमन वर्टेक्स है, दोनों एक ही जगह से बन रहे हैं? नो। ठीक है, कॉमन वर्टेक्स तो आप लिखोगे इस चीज को, इसको एक बार के लिए भूल जाओ, ये बाद में काम आएगा। आप लिखोगे नो कॉमन वर्टेक्स, कोई भी कॉमन वर्टेक्स नहीं है। यहाँ पे डी है वर्टेक्स इन इस एंगल की, आप इस एंगल को सेपरेट देखो तो आपका एंगल इतना ही देखो, आपको क्या दिख रहा है, सी डी ई, तो डी वर्टेक्स हो गया। और इसको सेपरेट देखो, A B C vertex B, तो नो कॉमन वर्टेक्स। जब पहली कंडीशन ही गलत हो गई, ठीक है, यही नहीं है, तो क्या एडजेसेंट होंगे? नो। तो आप क्या लिखोगे इसके बाद में, इस लाइन को भूल जाओ एक बार, सेकंड और थर्ड को मत देखना। तो आप लिखोगे no common vertex, that means angle one and two are Not adjacent. बेटा फर्स्ट कंडीशन ही गलत हो गई तो no need to check condition second और कंडीशन थर्ड, यही रॉन्ग हो गया, बाकी चेक करने का फायदा क्या है, because all three must be satisfied. Clear? तो वही चीज़ है, कॉमन वर्टेक्स नहीं है तो खत्म काम करो। इसको नोट करो एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आता हूं फिर मैं। हाँ जी, सो नेक्स्ट है आपका इसका फोर्थ पोर्शन, वो क्या है, इसमें ध्यान देना, बच्चे यहाँ गड़बड़ करते हैं, ठीक है, तो अच्छा सा फोकस करके सुनना इस चीज़ को। कैसे, एंगल वन, मैं नेम दे देता हूँ एक बार, आपको क्लियर हो जाएगा। Let this is A B and C and this is D. तो we are talking about angle one. ध्यान से देखो एंगल वन क्या है, ये एंगल वन है, तो ए बी सी, तो you are talking about angle A B C. And angle two क्या है, एंगल टू ये नहीं है इस बार, ठीक है, एक बार इसको भूल जाओ। एंगल टू क्या दिख रहा है आपको, एंगल टू दिख रहा है यहां से लेके यहां तक का पूरा। मैं इसको अगर मिटा दूं एक बार के लिए तो ये है angle two, that is A B D. समझ में आई बात, डिफरेंस क्या है इस क्वेश्चन में, this is angle two A B D, तो एंगल ए बी डी, ये ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है। अब जरा बात करते हैं इन दोनों एंगल की बात करें तो ध्यान देना अच्छे से, ए बी सी, ओके, इसका वर्टेक्स क्या है, बी। तो हम बात करें कॉमन वर्टेक्स, हमें पता लगा इसका वर्टेक्स है B, A B C, B mid में आ रहा है तो वर्टेक्स हो गया। और ए बी डी इसका वर्टेक्स भी क्या है, बी। दोनों बी से जा रहे हैं, ए बी सी ले लो या ए बी डी ले लो, बोथ दोनों का मिड पॉइंट क्या है, बी। तो बी is common vertex, तो common vertex equal to B. Common arm पे बात करते हैं, ध्यान से देखना, ए बी सी यानी कि इस बी सी के ऊपर गए हम, बी सी पे गए हैं। और अगला है ए बी डी, अरे ये क्या हुआ, ए बी सी और ए बी डी, दोबारा बोल रहा हूं सुनो और आप ही बताओ, ए बी इसमें भी आया ए बी सी में, और A B A B D में भी आ रहा है, तो कॉमन वर्टेक्स इस बार क्या है आपकी, ये A B, common vertex is A B. Check कर लो, ए बी सी में भी ए बी आ रहा है और ए बी डी में भी ए बी आ रहा है, तो कॉमन वर्टेक्स है आपकी इस बार ए बी। समझ गए, कॉमन दो दोनों में आ रही हो, बात समझ में आ रही है, ए बी इसमें भी आ रहा है, ए बी इसमें भी आ रहा है, ओके। चलो उसके बाद बात करते हैं कि नॉन कॉमन, तो अच्छे से फोकस करना क्योंकि यही लॉजिक है, यहां तक तो ठीक चल रहा है भैया जी। ए बी जब कॉमन है तो एंगल ए बी सी का नॉन कॉमन कौन हो गया, बी सी, ये तो कॉमन है, बी सी क्या हो गया इसका नॉन कॉमन, जो इसमें एग्जिस्ट नहीं कर रहा, कॉमन में नहीं है, ए बी सी का बी सी, और बी सी इसके इस डायरेक्शन में है कॉमन के। ऐसे ही ए बी डी, मैं ए बी डी की बात कर रहा हूं, इसको भूल जाओ, A B D, A B D में B D, B D non common है और वो भी कहाँ है आपका, इसी डायरेक्शन में है।
समझ रहे हो? ये दोनों कहाँ हो गए, सेम डायरेक्शन के अंदर आ रहे हैं। और हमने कहा था कि नॉन कॉमन के अलग अलग direction, non common arm must be on either side of common arm, और यहाँ तो दोनों के दोनों सेम साइड में हो गए। समझ रहे हो? A B is common because A B C में भी आ रहा है और ए बी डी में भी आ रहा है। A B is common, B C is non common इस साइड में, B D is non common इस साइड में, both are on same side. तो नॉन कॉमन आर्म्स कौन कौन सी, non common arms B C and B D are on same side of A B. क्या हो गया, सेम साइड के अंदर आ गई। That means angle one and two are not adjacent, क्योंकि अलग अलग होना जरूरी है इनका, और ये तो सेम हो गए, समझ गए। That means they are not adjacent या नॉन एडजेसेंट। समझ गए इस चीज को? तो ये क्वेश्चन अच्छा है, इसको अच्छे से समझना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आता हूँ। Let's do one thing, आज के लिए इतना काफ़ी है इस क्लास के अंदर। इससे रिलेटेड और क्वेश्चन बाद में लेके आऊँगा, उसके बाद में आपका लीनियर पेयर हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल होंगे, बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि बेटा अगर आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया ना ये वाला, तो एक्सरसाइज क्वेश्चन आप मेरी बिना हेल्प के भी कर दोगे। फिर भी मैं बताऊंगा, तो आराम आराम से चलेंगे, कोई जल्दी नहीं अपन को करने की। और जब मुझे स्पीड पकड़नी होगी ना, क्वेश्चन जब कराने होंगे तो मैं बहुत स्पीड में कराऊंगा, टेंशन मत लेना उस चीज़ की। समझाता हूँ बहुत आराम आराम से और क्वेश्चन आएंगे बिल्कुल स्पीडली, ठीक है। अगर आपको मजा आ रहा है तो वीडियो लाइक कर दो, और आपको नंबर दे दिया है मैंने, कोई भी प्रॉब्लम हो, कैसी भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी बात करनी हो, उस नंबर पर मुझे मैसेज कर देना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।